अगर आप भी इस तरह का बनाना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखेगा चलिए सुरू करते हैं कटिंग नाप से करेंगी और यह मारी मेन कपडा है यहां पर हम बचई हुई अस्तर का works करेंगे में अरा यहिवड ऐस ब्लाउज बनाना चाहते हैं तो आप को अब एक मिटर का अस्तर लेना होगा अब है अस्तर को double fold कर लिया है चेस्ट हमानी 8.500 ग्यारा इंच पे fold किया है आप 10.000 दक fold कर सकते हैं थोड़ा कपड़ा extra लेने से यह फायदा होता कि कम ज्यादा नहीं होता है अब हमने नाप लेना फ्रेंज नाप में हम सबसे पहले back side से और देखिए सोल्डर पे इंची टेप को रखना है और जहां पर मारे टेक्स वहां पर रखेंगे बलौज की लंबाई माई 12.45 इंच आ रही है, गले की लंबाई देखिए आपको इस तरही के से स्केल रखे नाप लेना, 10 इंच पर गले की लंबाई है और आर्म होल के पास भी आपको इस तरीके से स्केल रखना है तो हमारा आर्म होल आ रहा है 5.5 तो हमने 3 नाप पीछे से लिया है एक आर्म होल का और एक गले का और एक लंबाई का ये तिनों नाप हम पने कपड़े पर लगा लेंगे देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे लंबाये लेंगे 1.5 इंच माजन का लेंगे 10 इंच गले का डीप है इसी 10 इंच गले के डीप के कोडिंग हमने आर्मोल अपना लेना है 5.5 अब देखिए हम सभी लाइनों को मार्क कर लेंगे आप 5.5 इंच भी ले सकते हैं जैसा आपका स्लीप राउन हो कोई दिक्कत नहीं फ्रेंट्स यहां पर देखिए कले की चोड़ाई हमने 2 इंच ली है कर आप डोरी लगा रहे हैं तो 2 इंच भी ले सकते हैं पर डोरी नहीं लगा रहे हैं तो आप 2 इंच यह सबा 2 इंच का ही जाला रखें पर्फेक्ट आएगा वर पर्टी धाई इंच तयार रहेगी और हाफ इंच मार्जन कर लेंगे इस तरीके से हमारा स्ल्डर 5 इंच का आगया अर्मोल हमने 5 इंच लिया यह दिखे इस तरीके से और फ्रेंच चेस्ट की मार्किंग करेंगे तो ब्लाउज को हम स जाल ब्लाउज इस तरीके से भाजेंगे आएंग पर थाखें हाँड़ी देखे 2 इंच मार्जनितम लेना है मार्जन आपनी कौर्णिं रख सकते हैं लाइन को तर्के से तरीके से ठावर नपला, ब्लाओज को इस तरीके से रख लेना है, बटन को अच्छे से बंद करना है, खीच के थोड़ा सा रखना है, ब्लाओज की कमर आ रही तेस इंच, जब तीस को हम हाफ करेंगे, तो उसका आएगा 7.5 इंच, एक इंच, तैक्सका, और 2 इंच मार्जन कर लेंगे, इस तरीके से pineapple ruine की zhanada कार्ण में पैठ लगाते हैं zijलां के matter थाटी पर भी reviewing के matter नेंक कामिया ट्रीच को रहां की नियुक्त कर नापते हैं गश्टर पर्फोट से परफेकि से आना चेहिए अब हम half inch shoulder को down कर देंगे गले की side deep neck पे आप अगर इस तरीके से करते हैं friends आपका गला पिलकुल भी नहीं उतरेगा और यहाँ पे half inch आपको उठा देना यह दो काम तो जरूर करना है अगर आप deep neck गला बना रहे हैं अब देखिए गले की चोड़ा इमने 2 इंच लिया है नीचे भी हम 2 इंच लेके एक box बना लेंगे एकदम सीधा box बनाएंगे और अब इस पे हम गले का मट का save देंगे friends देखिए half inch अंदर की side लेना है और फिर बाहर की side हमने 1 इंच लिया है बाहर की side आप अपने cutting करनी है सिफ 1 इंच लंबाई बढ़ाएंगे friends आप चाहे तो दोनों को साथ में cut कर सकते हैं पर हमने आपको आज अलग-अलग बताया है इसी तरीकी से आप साथ में cut कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है को सारी वीडियो में हमने साथ में cut करना बताया है और यहां पर देखिए हमने 1 इंच लंबाई एक्स्टा ले ली है और फिर जैसा हमारा बैक पार्ट है सेम इसी के बराबर दोनों पार्ट को cut कर लेना है यहां पर हमने फ्रंट और बैक की cutting कर ली है अब यहां पर देखिए जो हाफ इंच हमने बैक पार्ट में उठाया था न उसको भी cut कर लेना है और फिर इसको सेंटर से फोल्ड करके तक्स की मार्किंग कर लेंगे यहां पर बैक पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है यह देखिए और अभी हम गले को cut करेंगे फिर गला कट करते समय आपको हाफ इंच की पट्टी उपर छोड़ देनी चाहिए इससे जब आप गला बैठाते है ता आपका गला पर्फिल तरीक के इस तरीके से हमने सोल्डर आर्म होल को नाप लेना है गहराई की मार्किंग कर लेनी है वैसे फ्रेंट्स काटोरी ब्लाउज में गहराई उतना जादा डिपेंड नहीं करती है क्योंकि इसमें सारे पार्ट अलग अलग कट होते हैं और अब देखिए हम क्या करेंगे वेल इंच माजन को छोड़के अब यहीं धाई इंच को हम इधर भी मार्क कर लेंगे इससे तरीके से अगर हम बेल का सेब देंगे तो अगर आप बिगिनर भी होंगे तो आपको बहुत ही आसानी से सेब समझ में आ जाएगा और आप से बना भी लेंगे एदेगिस लाइन को हम हाफ इंच उठा लेंगे और इस तरीके का मार्क लगा देंगे इससे परफेक्ट से पाता है यह वाला पॉइंट आप जरूर लगाएगा और अब हम क्या करेंगे देखिए हाफ इंच ले लेंगे हुकाई के लिए बेल्ट में अब कमर लेंगे साढ़े साथ इंच दो इ अब देखिए हमने हाफ इंच उठा इसको कट कर लेंगे और साइड में जो यह मार्क दिख रहा है इसको भी कट कर लेंगे तो सारी कटिंग अमने हाप इंच पर लिए अब हम अपने मेन पाइंट पर आएंगे तो दिखिए हमें सबसे पहले क्या करना यहां पर नाप ले देखिए गला जो सिधा वाला होता है उसको पहले नाप ते हैं यहां पर साड़े 4 इंच आ रहा है यानि कि से हम पांच इंच पर लगाएंगे हाधा इंच इंच इलाए में गया है अब देखिए हम यहां पर क्या करेंगे गले की चोड़ाई पहले हम लेंगे 2 इंच जितन हमने चार इंच पर नाप था और हाधा इंच हम इसमें प्लस करके पांच इंच पर ले लेंगे देखिए अब हम गले का सेब दे देंगे तो गला मारा कंप्लीट हो गया फेंट्स आयोब की आपको समझ में आ रहा हो यहां पर गले को थोड़ा ब्रॉड करेंगे आप बताते हैं तो आपको यह नहीं एक उसके अंदर नहीं जाना है वलकिए आप गहराई कम कर देए पर कटोडे का सेव का पार इख्ड़ाई पर अच्छे से परसिक्ट होना चाहिए चाहे तो मुलकी गुलाई कोकि कमकर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं होगी यहां पर आपको पर धाई इंचाना चाहिए और कटोरी का से पर्फेक्ट होना चाहिए यह हम अपना तरीका आपको बता रहे हैं आज तक हमने जितना ब्लाउज बनाए हमने कभी भी जोल नहीं देखा गे कि साइड इसलिए हम आपको इदम पूरे विस्टास के साथ बता रहे हैं आप इस तरीके से कटिंग करेंगे कोई दिक्कत नहीं आएगे अगर आपने ध्यान से कटिंग करी है तो अब देखिए हम क्या करेंगे यहां पर मारमुल की गहराई को कट कर लेंगे साइड का पाड और वेल्ट का पाड मारम कम्प्लीट हो चुका है अब क्या करेंगे करेंगे काटोरी को अलग से कट करेंगे इसके लिए दिखिए मुने कपड़े को तरीके से डवल फोल में रखा है और आपको कटोरी की कटिंग देखिए कोरनर पे रखे करनी सहां पर कप करेंगे बाकि आपको कटोरी हमेंसा इसी तरह से ही कट करनी है अगर पर्फेक्ट सेप चाहते हैं तो अभी देखिए मने कटोरी का से उतार लिया और हाफ हिंच हुकाई का भी मार्क कर लिया है और अब देखिए अपको इंची टेप को इस तरीके से रखना है 6.5-8 इंच क मार्क कर देखिए इधर की ऐनी चाहिए अपका छेस्ट ह सेट का इपकटोरी का साइज आना चाहिए अब देखिए इधर की साइड हमने इस तरीके से मिलाना leHO इधर की साइड के लिए हमें क्या करना है यह देखिए इस कटोरी को उठाएंगे यहां से इस पॉाइंट पे मिलाते हो देखिए इदम लाइन पे सीधा रखना है और जैसा हमारे कटोरी का सेफ है आप देखिए इस समझ पा रहे होंगे सेम इसी तरीके से उतार लेना है तो बहुत ही आसान तरीक है आप बस आपको एक बार समझना है आप भी पर्फेक्ट बना लेंगे कोई दिक्कत नहीं कोई दिक्कत आती ही ने फ्रेंट बहुत ही आसान यसी बनता है और इधर की साइड अगर आपका कपड़ा ज्यादा लग रहा आपका पार्ट तो आप इसे क अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पोच सकते हैं पर पहले आप देख लिया करें अच्छे से समझ लिया करें तब अगर डाउट आए फ्रेंट तो कमेंट करा करें कुछ कमेंट ऐसे होते हैं जिसका जबाब देना भी मुश्किल होता है यहां पर देखिए हमने कट किसले को से फोल्ड कर लिया और टक्स की मार्किंग करेंगे तो की तरीके इस तरीके से हमने चांगेंगे देखे इस तरीके से में टेक्स की ही मार्किंग कर लिए हैं यह दिए भी हमाये कट और भी दम पर फिर्ट के से उत्ro टो इस लाइन को हम मार्क कर लेंगे और आपको इस तरीके सेुट़्प कर लींच पर किसा और इसे तरीके हें है और इहां का पाइंट ना मार कर लेना है और यहां पर हमने सीधा 1.5 इंच रखना है और आप देखिए यहां सी इसंप लाएटा के मिल आदेना सेथे मर आपने ही बन जाएगा मार्चन हमारा स्लिप की मार्किंग तो हो गई आप इसमें पप बनाएंगे उसके लिए 1.5 इंच कपडा एक चाल लेंगे यहां पर 3 इंच हो गया था आपको 2.5 इंच ही रखना इस तरह के से बॉक्स बनाना है और फिर हम अब इस तरह के से सेप को इस स्लिव में लाके मिला देंगे यह देखिए बस इतना ही करना है एक नया लूक आपके स्लिव में आ जाता है बहुत ही पर्फिक्ट लगता है और यह स्लिव इसमें ट्रेंड में चल रही है चाहिए चोटी में बनाए यह एक्स्टा कपड़ा आपको अपने कोर्डिंग लेना है जितना आप पफ बनाना चाह आप डिजाइनर स्लिव पॉफ स्लिव बना सकते हैं जो की समय ट्रेंड में चल रही है आप देखिए अस्तर पर सारे पाट की कटिंग कर लिए अपना में कपड़ा लेना है और इसमें जो लैस की पट्टी लगी इसको हम खोल देंगे अब देखिए कपड़े को में डेबल फोल्ड करके रखना है और सारे अस्तर वाले पाट को स्पेसेट कर लेना है और थोड़ा सा कप्ड़ा एक्स्टालेते हो कट कर लेना आप बेल्ड को यहां पर रखके कट कर सकते थे फ्रेंट पर इसी से आपकी कटोरी जो है खीचतानी बनती है जैसा आपने बैक पार्ट उसी तरीके से आपको बेल्ड भी रखना होता है ताकि आपका सेफ बिगड़ेना परफेक्ट आए तो हमने आपको पूरी कटिंग डिटेल में बता दी हमारी कटिंग कम्प्लीट हो गई है देखें यहां पर सारे पार्ट को हमने कप्ड़े पर कट कर लिया है सिलाई की वी सब्सक्राइब नहीं के सब्सक्राइब कर लिजेगा थैंक यू